ठीक तो अब ये जो electrons हैं जो की particular energy levels पे हैं अगर किसी भी electron को किसी एक particular type की energy दी जाए चाहे वो heat energy हो या light energy हो तो वो क्या होता है कि जो electron है अगर उसको suitable energy मिल जाए तो वो higher energy level में jump कर जाता है electron ने jump करा higher energy level पे पहुँच किया कुछ समय के बाद बहुत देर तक ही लेकिन इस energy level पे नहीं रहेगा कुछ समय के बाद ये वापिस अपने ground state पे लोट आता है जो उसका original energy level था सामान नियवस्था थी वहाँ पे लोटता है तो जब electron इस level पे लोट कर आता है उस समय जो energy है व energy को एक particular type of energy दी गई थी तो अब हम आते है energy bands in solids पे इसको ढंग से समझ लीजेगा energy bands in solids में क्या है solids या जो ठोस होते हैं आप ये जानते हैं कि ठोस अलग-अलग type के atoms से मिलकर बनते हैं असंखे परमानू जब मिलते हैं तो solids या ठोस बनते हैं राइट जब कोई एक particular अगर आप atom consider करेंगे तो हर एक atom में जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था इसमें definite energy levels होते हैं इसमें अलग मतलब एक definite है जो उर्जास तर होंगे वो कितनी होंगे जैसे हमने अभी पहले इससे पहले वाले article में पढ़ा था कि एक particular atom में जो number of orbits है ये fix है और हर orbit का जो energy है वो भी fix है तो इसका मतलब ये sure हो गया कि हर एक atom में कुछ definite energy levels होंगे अब क्या है कि जो electrons हैं किसी भी एक particular energy level पे वो बहुत सारे है reason क्या है कि जो ठोस था जो solid था वो बहुत सारे atoms को मिलकर बना atom में अगर हम energy levels को थोड़ी देर के लिए समझने के लिए E1, E2, E3 वोलते हैं तो अगर एक atom में E1 energy level में मान लीजे कि 2 electrons हैं तो क्योंकि यहां पर बहुत सारे atoms मिलकर solid बनाया है तो first energy level म भी बहुत सारे electrons होंगे अब दो electrons नहीं है numerous electrons हैं हर एक atom के electrons first energy level में हैं तो यह जो numerous electrons हैं किसी एक particular energy level के यह एक दूसरे के बहुत close होंगे बहुत past में होंगे क्योंकि जो solids हैं उसमें atoms closely packed हैं इसकी वज़े से atoms closely packed होने की वज़े से जो उनके particular energy levels हैं उनमें जो electrons हैं वो एक द प्रिफ्रेंस होने के वज़े से energy levels में electrons के ये एक साथ मिल जाते हैं और energy band बना लेते हैं तो ये जो energy band है अब किस प्रकार से इसको name किया जाता है first energy band, second energy band and so on इस तरीके के energy bands बन जाते हैं तो ये जो energy bands बनेंगे इन bands में जो valence electrons हैं यानि कि जो सयोजक electrons हैं जो last shell की electrons हैं उनक द्वारा बना गया जो band होता है उनके द्वारा निर्मित जो पटिका होती है उसको बोलते हैं valence band या फिर सयोजन band उस band को सयोजन band कहा जाता है और इस सयोजन band के ऊपर एक और पटिका होती है एक और band होता है जिसे बोलते हैं conduction band या फिर चालन चालक band ये next permissible energy level है जैसे energy levels वो एक energy level होगा, उसके बाद second energy level होगा, 1.5 नहीं होगा, first energy level, second energy level, third energy level, तो valence band के बाद, जो next energy level है, वो conduction band का ही होता है, इसको एक बार जल्दी से वापिस देखिए, कि जो solids हैं, जो ठोस हैं, वो असंखी परमानूओं को से मिलकर बनते हैं, हर एक परमानू में निश्चित उर्जास्तर होते हैं, अब क्योंकि हर एक परमानू में निश्चित उर्जास्तर हैं, और बहुत सारे परमानू एकठे मिलकर एक ठोस बनाया है, इसलिए अब जो number of electrons ह इसमें वो भी बहुत अधिक हैं, तो हर एक energy level में numerous electrons हैं, जैसे first energy level में बहुत सारे electrons, second energy level में बहुत सारे electrons and so on, एक particular energy level के जो electrons हैं, उनमें बहुती slight difference होता है, इसलिए एक particular energy level के जो electrons हैं, वो एक साथ मिल जाते हैं और energy band बना लेते हैं, और इन energy bands को इस तरीके से name कर देते ह जो valence shell यह सायोजक electrons के द्वारा निर्मित band होता उसको बोलते है सायोजन band या फिर valence band और उसके उपर एक और band होता है जिसे बोला जाता है conduction band की next permissible energy level है